नमस्कार दोस्तों। दोस्तों आजकल जो भी वीडियो लगाते हैं तो उसके नीचे कुछ कमेंट ऐसे ज़रूर आते हैं कि भाई रीट में हमारे इतने बन रहे हैं, हो जाएगा क्या? तो अब मेरा आपसे आग्रह ये रहेगा कि रीट एग्ज़ाम जो है वो 26 सितंबर को हुआ था, उसके बाद में अक्टूबर और अब आने नवंबर में 26 तारीख आने वाली है, यानी कि दो महीने होने जा रहे हैं। हालांकि एक स्वाभाविक है कि हम जो भी परीक्षा देते हैं तो ये इंतज़ार रहता है कि भाई जो है हम इस स्थिति में है तो हमारा भी आ सकता है क्या, थोड़ा एक आश्वस्त हो जाते हैं तो मन को अच्छा लगता है और खुशी भी मिलती है। हालांकि जो असली खुशी है वो तो जब सिलेक्शन होगा तभी मिलेगी, तभी पता चलेगा। परंतु अभी जिन विद्यार्थियों के वो ठीक ठाक उसे क्राइटेरिया में आ रहे हैं और इस वीडियो के नीचे भी उनके कमेंट आने वाले हैं मुझे मालूम है, तो उनको ये लगता ही है। अब मैं यहाँ क्या करने जा रहा हूँ, मैं ये कहने जा रहा हूँ इस वीडियो के अंदर कि आप जो है अब उस रीट के खुमार को उतार दो। देखिए, आपने कर्म किया, आपने मेहनत की, और कई बार क्या होता है मेहनत करने के बावजूद भी कुछ कमियां रह जाती है, चाहे वो पेपर अटेम्प्ट करते समय हुई हो, चाहे पढ़ने के दौरान हुई हो। बहुत सारे विद्यार्थियों के तो टाइम का रहा कि हमारे वहाँ घड़ी नहीं थी, इस वजह से लास्ट टाइम में जो है हमने उक चूक हो गए, भर नहीं पाए। किसी ने ओएमआर में भाषा प्रथम की जगह द्वितीय वाले, द्वितीय में प्रथम वाले अवैध भर दिए। इस प्रकार की कई गलतियाँ रही। किसी के तैयारी को लेकर गलती रही। तो ज़्यादातर जो गलतियाँ देखने को मिली वो सेंटर में देखने को मिली कि वहाँ घड़ी नहीं थी। तो दोस्तों, जब जब आप अपनी घड़ी नहीं ले जा सकते तो ये साफ साफ जो है वो व्यवस्था होती है कि जो सेंटर है वहाँ पर हर कमरे के अंदर घड़ी हो, इस प्रकार के निर्देश मिलते हैं। तो आप जो है वहाँ उनसे आग्रह कर सकते थे कि भाई हमारे यहाँ घड़ी लगाओ। कई विद्यार्थियों के घड़ी होते हुए भी उन्होंने घड़ी की तरफ देखा ही नहीं, इतने खोए रहे उसमें कि उनको लास्ट में पता चला। तो बहुत सारी गलतियां जो है आप अपना मूल्यांकन स्वयं करें और उनको एक कागज़ में लिखें कि कौन कौन सी जो गलतियां आपसे रही। आप रीट के पेपर को दोबारा उठाएं और अब आप अगर ठंडे दिमाग से उनको करके देखें तो आप निश्चित रूप से पाँच से दस सवाल ज़्यादा कर सकते हैं। कौन से विद्यार्थी जो थोड़े से अटके हुए हैं, किनारे पे है ना, वो लोग। तो ये जो गलतियां हैं दोस्तों वो किन से होती है, जो तैयारी तो ठीक कर लेते हैं, यानी आपकी तैयारी तो इतनी थी कि आपका सिलेक्शन हो सकता था, आप में और सिलेक्ट होने वाले के बीच की जो तैयारी है या लेवल है उसका कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं है। अगर आप दो चार पाँच नंबर से हैं, दस नंबर से हैं, एक दो नंबर से रह रहे हैं, तो वो फ़र्क आपके मैनेजमेंट का है, एग्ज़ाम हॉल का, या फिर जैसे चीज़ें पढ़ने का कुछ खास चीज़ें आपने कई बार क्या होता है हम बहुत ज़्यादा गहराई वाली पढ़ लेते हैं मगर सरल वाले गलत करके आ जाते हैं। ऐसा अक्सर आपने बहुत बार हमने कहा, संजय पाल सर ने भी कहा था कि सरल क्वेश्चन आप गलत गलत करके आ रहे हैं, वो आपकी अक्षम में गलती है। तो दोस्तों इस प्रकार की अब गलतियाँ हो गई या जो कुछ भी रहा, या मान लो आपका नंबर आ रहा है, किनारे पे है, आने की संभावना नहीं है, जो कुछ भी है, उन चीज़ों को अब धीरे धीरे भूल जाओ। हमारा काम है कर्म करने का।
फल जो है उसके बारे में बार बार फिक्र मत करो, उसकी चर्चा मत करो, ठीक है। तो अब आपको मेरे ख्याल से जो विद्यार्थी सामान्य परिस्थितियों में है, जिनको दोबारा मौका मिल सकता है कि भाई वो तैयारी करें, चाहे वो एज के हिसाब से उनको मौका हो या जैसे मान लो घर की परिस्थितियों के हिसाब से मौका हो, चाहे वो गृहिणी महिलाएं हैं, चाहे और कोई है कैंडिडेट, तो अगर आपको ऐसा मौका मिल रहा है कि आपको पुनः है छः महीने आपको दिए जा रहे हैं कि ठीक है आप तैयारी कर लो, या आप अपने छः महीने आगामी एडजस्ट कर सकते हैं, आपके पास इतना समय है कि भाई हम छः महीने निकाल सकते हैं और पुनः, तो दोस्तों अब आप समय मत गंवाओ, आप तैयारी में जुट जाओ। निश्चित रूप से आपने जो गलतियां पहले की है, चाहे वो कम पढ़ने की की हो, चाहे वो आप यार दोस्तों में समय लगाया हो, चाहे आपने जो है प्रॉपर किताबें नहीं पढ़ी हो, चाहे आपने एग्ज़ाम हॉल में गलती की हो, जो कुछ भी रहा हो, अब आपको फिर से उठ खड़ा होना होगा। और जो विद्यार्थी अच्छा स्कोरिंग कर रहे हैं, अच्छा स्कोर ला रहे हैं, उनका भी सपना तो है ही कि वो आगे बढ़ें, फर्स्ट ग्रेड की तैयारी करें, सेकंड ग्रेड की करें, और कोई आप जो पोस्ट है उनकी करें। तो जो विद्यार्थी अगर वीडियो है उसके लिए सक्षम आपको वो सिलेबस कवर कर सकते हैं, गणित वणित और बाकी चीज़ें आपकी ठीक है, तो आप उसके तैयारी में जुट सकते हैं। सेकंड ग्रेड फर्स्ट ग्रेड है उसमें जुट जाइए। किसी का आर एस परी का पेपर ठीक हो रहा तो आप मेंस में जुट जाइए। तो आप तैयारी करें। ज़रूरी नहीं है कि आप रीट में मान लो कामयाब नहीं हो रहे हैं या आप किनारे पे है तो आप आगे कुछ नहीं कर सकते, ऐसा कुछ भी नहीं है। बार बार फेल होने वाला विद्यार्थी भी एक बहुत बड़ी सर्विस जो है उसमें या बहुत बड़े कंपटीशन को भी कवर कर सकता है। ऐसे आपने बहुत सारे उदाहरण आपने देखे होंगे और आजकल यूट्यूब पे ऐसे उदाहरणों की कोई कमी नहीं है। अब आपको रियल में करना क्या है, आपको रियल में एक प्रैक्टिकल टाइम टेबल बनाना है, हल्का फुल्का ही सही, कम ही सही, आप शुरू कीजिए। आप एक बार किताबें लीजिए, टारगेट तय कीजिए। अब ये भी कंफ्यूजन है कि दो वैकेंसी आ रही है तो किसके तैयारी करें, कौन सी पहले आएगी, जो भी पहले आए। अभी फ़िलहाल आपको क्या लग रहा है, फ़िलहाल आप क्या कर सकते हैं, तो फ़िलहाल आप कॉमन चीज़ें पढ़े ना, जैसे करंट अफेयर की किताब ले आओ, उसको पढ़ लो, उसके नोट्स बना लो। राजस्थान G.K में जो टॉपिक आपको कम आ रहे हैं, जो रीट में नहीं पढ़ पाए, उनको देख लो। एन सी ई आर टी की नई किताबें हैं, हालांकि वो नई नहीं है, पहले भी चल रही थी वही है, उनको आप देख लो। छः से दस तक की किताबें, उनमें से आपको जो लग रहा है कि ये कॉमन चीज़ें हैं फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड दोनों में, उनको देख लो। अगर आपका फर्स्ट ग्रेड का कोई एक सब्जेक्ट है, चाहे वो लैंग्वेज हो या कोई और हो आर्ट का, तो उसे आप अच्छे से तैयार करते जाओ तो वो आपके सेकंड ग्रेड में भी काफ़ी कुछ काम आ जाएगा। आपने अगर नेट नहीं कर रखा है तो आप नेट की भी तैयारी साथ कर सकते हो। तो नेट है, फर्स्ट ग्रेड वाला है और सेकंड ग्रेड है, तीनों में एक ही अगर आपका सब्जेक्ट है, उदाहरण के लिए अंग्रेजी है, हिंदी है या कोई और भाषा है, उर्दू है, संस्कृत है, तो आपकी वो चीज़ें बहुत वहाँ काम आ रही है ना। आप तो ये सोच सोच में सोच सोच कर टाइम मत गंवाओ।
कि हाँ, सेकंड ग्रेड पहले आएगी या फ़र्स्ट ग्रेड आएगी, उसकी करूँ कि इसकी करूँ। आप अपने सब्जेक्ट को इतना शानदार कर लो। और शानदार कैसे होगा, पहले आप बेसिक किताबें पढ़ो, नौ से बारह की पढ़ लो, छः से छः सात आठ में अगर आपको बहुत कम लग रहा है तो नौ से बारह की आप किताबें पढ़ो। उसके बाद में आप उसी लेवल की कोई जो फेमस गाइड या कोई फेमस बुक आ रही है वो किताब पढ़ो, कुछ प्रामाणिक पुस्तकें टेक्स्ट बुक्स जो कहा कही जाती है उनको आप देख लो। तो ऐसे करके बहुत कुछ है आपके पास पढ़ने के लिए। अपने सब्जेक्ट को मजबूत बना लो। और G.K में जैसे राजस्थान G.K है, करंट अफेयर है, ये सब जगह काम आना है, तो इनको आप देखते जाओ, तो ये आप कर सकते हैं। तो मेरा उद्देश्य ये था कि अब आप धीरे-धीरे, चाहे REET में आपका बहुत अच्छा स्कोर हो, चाहे आपका ठीक-ठाक हो, चाहे कम हो, उनको आप भुला दो। अगर आपने अच्छा किया है तो भी आगे बढ़ना है, गलतियाँ हुई है, असफलता मिली है तो भी आगे बढ़ना है। किसको नहीं मिलती असफलता? आपको कोई कुछ एक ऐसे अपवाद या उदाहरण मिल सकते हैं जो पहली बार में ही सीधे कोई अच्छी पोस्ट पे या सीधे चाहे वो कंपटीशन में सेलेक्ट हो जाते हैं, बाकी ऐसे बहुत कम है। बाकी ज़्यादातर जो स्टूडेंट या ज़्यादातर जो लोग आपको कामयाब या जो जॉब में है, निश्चित रूप से उन्होंने कई परीक्षाएं दी है, उनसे भी गलतियां हुई है। तो गलती इंसान से होती है, मगर उससे हम सीख कर आगे बढ़े, उनको दोहराए नहीं। अपने आप को याद रखें, मैंने कहा ना कि आप उनको नोट कर लो पाँच छः गलतियां जो आपसे हुई, जो आपको लग रहा है, क्योंकि सबसे बड़ा मूल्यांकन आप स्वयं ही कर सकते हैं। तो इस चीज़ का जो है वो आप इसमें खास ख्याल रखना, ठीक है। इसका ऑटोमेटिक बैकग्राउंड चेंज हो गया, ठीक है। तो ये चेंज किस चीज़ का है, ये प्रतीक है ना, ये प्रतीक है कि आप भी अपने आप को जो है चेंज कर लो, ठीक है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम मिलते हैं आगामी वीडियो में। तो आप मेरे से वादा करें कमेंट करके कि आज से ही जो है आप अब आगे की पढ़ाई शुरू कर देंगे और REET के बारे में अब कम से कम चर्चा करेंगे। जो होना है वो होके रहेगा। आपका भाग्य उस दिन जो गोले काले करके और आपने जो ठीक ओमार उनको पकड़ाई थी अपने वीक्षक को, उसी समय आपका भाग्य लोक हो गया था। इसलिए जो है अब आप उसको भूल जाइए। अगर आना है, सफलता मिलनी है तो निश्चित रूप से आपको बहुत बड़ी खुशी मिलेगी, और नहीं तो आप आगे कोई एक बड़ी खुशी आपका इंतज़ार कर रही है, आप उसके तैयारी में जुट जाइए। धन्यवाद।